आज हम बनाएंगे करेले की सब्जी। बिना कड़वा लगे करेले की सब्जी आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। जिन्हें करेला नहीं भी पसंद है वो भी इसे खाना पसंद करेंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कोमल किचन में। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। करेले की सब्जी बनाने के लिए मैंने 300 ग्राम करेले को पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसका सारा पानी निकल चुका है। तो पहले हम करेले के ऊपर और नीचे का पार्ट कट करेंगे। तो इसका आगे और पीछे के हिस्से को आपको काट देना है। इसके बाद हम करेले को पतले पतले पीसेस में कट करेंगे। तो जितना पतला हो सके आप उतने पतले पतले पीसेस करिएगा ताकि करेला हमारा सब्जी में बहुत ही क्रंची लगे। तो मैंने यहाँ पर सभी करेले को इसी तरीके से काट के तैयार कर लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो मैंने एक बोल लिया है, उसमें इस कटे हुए करेले को डाल दिया है। अभी हम इसमें कुछ नमक डालेंगे ताकि इसमें से इसका कड़वा फ्लेवर निकल जाए। तो एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर नमक डाला है। वन फोर टेबल स्पून मैंने इसमें हल्दी डाला है। नमक और हल्दी को हम अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो अपने हाथों की मदद से इस तरीके से मिक्स कर दीजिए ताकि करेलों में नमक अच्छी तरीके से मिल जाए। अभी हम इसे पंद्रह पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के रख देंगे। बीस मिनट के बाद मैंने यहाँ पर ढक्कन हटाया और करेले में से हमने जो नमक डाला था उसकी वजह से इसमें पानी आ गया है। तो हाथ हथेली की मदद से सारा पानी हम निकाल देंगे। तो जितना आप हो सके आप इसका पानी निकाल दीजिएगा ताकि बिल्कुल भी करेला हमारा कड़वा ना रहे। तो ये देखिए, नमक डालने से इसका सारा पानी और इसका कड़वा टेस्ट निकल गया है। तो इसका पानी हटा दीजिए और करेलों में अब बिल्कुल भी कड़वा टेस्ट नहीं आएगा। इस स्टेप को आप ज़रूर फॉलो करिएगा। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो मैंने गैस पर एक कढ़ाई में चार चम्मच तेल डाल दिया है। तेल को अच्छे से गर्म कर लीजिए। धुआं उठने के बाद तेल में हम गैस के फ्लेम को धीमा कर देंगे। बिल्कुल लो करने के बाद हम करेले को इसमें डाल देंगे। करेले को हम पाँच से सात मिनट तक तेल में अच्छे से fry करेंगे ताकि करेले हमारे पक जाएं और इसमें एक क्रंची फ्लेवर आए। तो कुरकुरा करेला बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। तो यहाँ पर करेले का कलर पहले से चेंज हो चुका है। टोटल हमने इसे सात मिनट fry किया है तेल में। तो अभी हम इसको निकाल देंगे। तो इसको सारा तेल निकल जाने के बाद हम इसे प्लेट में निकाल के अलग कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर सभी करेले को प्लेट में निकाल लिया है। अभी जो बचा हुआ तेल है, इस तेल में हम डाल देंगे प्याज। तो मैंने तीन प्याज को पतले पतले पीसेस में काट के डाला है।
प्याज डालने के बाद एक मिनट तक प्याज को हम तेल के साथ fry करेंगे। प्याज को ज़्यादा आपको नहीं पकाना है, सिर्फ ट्रांसपेरेंट होने तक मैंने एक मिनट इसे fry कर लिया है। बिल्कुल धीमी आंच पे आपको करेले को पकाना होगा। तो जो हमने करेले को fry करके रखा था यहाँ पर उसे डाल देंगे। करेले डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि प्याज और करेले अच्छे से मिल जाएं। तो अभी हम इसमें अपने मसाले डालेंगे। इसे मिक्स करने के बाद अभी हम मसाले डालेंगे, जिसमें हम मैंने लिया है वन फोर टेबल स्पून हल्दी, वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, वन फोर टेबल स्पून सौंफ पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, वन फोर टेबल स्पून धनिया पाउडर। सौंफ आप ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और सभी चीज़ों को एक बार हम मिक्स कर देंगे। इसे मैंने अच्छे से मिक्स किया। अभी हम इसे ढक के बिल्कुल धीमी आंच पे पाँच मिनट तक इसे ढक के पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटाते हैं और करेले को चेक करते हैं। एक बार इसे मिक्स कर दीजिए। ये देखिए करेला हमारा अच्छे से पक चुका है, प्याज भी पक चुकी है। एक बार इसे मिक्स कर देते हैं तो करेले में अच्छा सा कलर आ गया है, बिल्कुल भी कच्चा करेला हमारा नहीं है। तो बस हम इसे गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं। करेला हमारा बनके तैयार है। मैंने यहाँ पर इसे एक प्लेट में निकाला है। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरी रेसिपी के नीचे, वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट।